Hey guys, in this video we are going to talk about Morse test. Morse test क्या होता है? It is method of obtaining indicated power of a multi cylinder IC engine. इसे क्या ऑब्टेन करते हैं? indicated power ऑब्टेन करते हैं। और मल्टी सिलेंडर IC engine का ऑब्टेन, मल्टी सिलेंडर मतलब क्या हुआ कि मोर देन वन सिलेंडर, और IC engine मतलब कि डीजल भी हो सकता है और पेट्रोल भी हो सकता है। अब देखिए, ये हमारा एक फोर सिलेंडर IC engine है। ये हमारा one two three and four cylinder, और ये हमारा क्रैंक शाफ्ट है जिसमें कि ब्रेक डायनेमोमीटर लगा हुआ है। और ब्रेक डायनेमोमीटर क्या करता है? brake power मेजर करता है। morse test में हम क्या करते हैं कि हम one by one each cylinder को कट ऑफ करते हैं। इसका मतलब क्या हुआ कि हम वन बाय वन मतलब कि हम पहले वाले सिलेंडर को कट ऑफ किए। अब ये कट ऑफ कैसे होगा? ये स्पार्क प्लग को हम शॉर्ट सर्किट कर देंगे, और जब स्पार्क प्लग को शॉर्ट सर्किट करेंगे तो क्या हुआ कि ये स्पार्क प्लग इग्नाइट नहीं करेगा, और जिसके कारण हमारे पहले वाले सिलेंडर में पावर स्ट्रोक प्रोड्यूस नहीं होगा। तो ये हमारा पहला सिलेंडर कट ऑफ हो गया। यदि डीजल रह, diesel engine रहता तो क्या करते कि हम फ्यूल सप्लाई को रोक देते, तो हमारे तो पावर स्ट्रोक प्रोड्यूस नहीं होता। तो जब पहले वाले सिलेंडर को कट ऑफ करेंगे तो टू थ्री एंड फोर सिलेंडर में ऑपरेट करेगा। फिर क्या करेंगे, उसके बाद सेकेंड वाले को कट ऑफ करेंगे, वन थ्री फोर ऑपरेट करेगा। फिर उसी प्रकार से थ्री को कट ऑफ करेंगे तो वन टू फोर ऑपरेट करेगा, एंड जब फोर को कट ऑफ करेंगे तो वन टू थ्री ऑपरेट करेगा। अब देखिए, जब मान लीजिए मेरा पहला सिलेंडर कट ऑफ हुआ है, पहला सिलेंडर कट ऑफ हुआ है, तो क्या होगा, हमारा क्रैंकशाफ्ट का स्पीड रिड्यूस हो जाएगा। तो इस ओरिजिनल स्पीड को मेंटेन करने के लिए हम क्या करेंगे कि इसका लोड को डिक्रीज कर देंगे, तो क्या होगा, हमारा क्रैंकशाफ्ट का स्पीड मेंटेन रहेगा। अब देखिए, हम यदि मान लेते हैं कि इसका जो पहले वाले सिलेंडर का indicated power I one है, इसका आई टू है, इसका I three है और इसका आई फोर है, और जो frictional power है वो हमारा क्या है, F one, F two, F three and F four. Frictional power क्या हो गया कि जो फ्रिक्शन है बिटवीन पिस्टन एंड सिलेंडर और जो डिफरेंट फ्रिक्शन है वो हमारा frictional power हुआ। और ये brake power जो जनरेट हो रहा है ये हमारा बी हो रहा है, ठीक है। हम क्या जानते हैं कि brake power इक्वल टू क्या होता है, indicated power minus frictional power. तो यहाँ पर क्या हुआ, टोटल indicated power हो जाएगा चारों सिलेंडर का, और टोटल frictional power हो जाएगा चारों सिलेंडर का frictional power हो जाएगा। तो क्या होगा, तो हम क्या लिखेंगे, बी इक्वल टू जो हमारा brake power जनरेट हो रहा है इक्वल टू, अब I P क्या है, चारों सिलेंडर का I P, total indicated power I one plus I two plus I three plus I four, और माइनस frictional power मतलब चारों सिलेंडर का friction F one plus F two plus F three plus F four.
ये क्या हो गया, brake power इक्वल टू हो गया जब चारों सिलेंडर ऑपरेट कर रहा है इस वक्त। अब देखिए जब मेरा पहला सिलेंडर ऑपरेट नहीं होगा तो क्या होगा, इस सिलेंडर का जो indicated power है वो जीरो हो जाएगा और एक हमें नया brake power मिलेगा जो कि बी वन है। मान लेते हैं ये बी वन है। ये नया क्यों मिला, क्योंकि जब ये पहला सिलेंडर कट ऑफ किए तो इस क्रैंक शाफ्ट का स्पीड रिड्यूस हुआ और जब स्पीड रिड्यूस हुआ तो हमें इसका लोड को घटाना पड़ा ओरिजिनल स्पीड को मेंटेन करने के लिए, तो उस दौरान हमें बी वन brake power मिला। अब देखिए तो ये बी वन इक्वल टू क्या हो जाएगा, B one equal to I one zero है, ये I two plus I three, I one zero क्यों हो गया, क्योंकि पहला सिलेंडर जो कट ऑफ हो गया है। अब इसमें frictional power जीरो नहीं हुआ, क्यों, क्योंकि मैं पिस्टन तो है, पिस्टन जो ये अप एंड डाउन तो करेगा ही, क्योंकि सब एक ही क्रैंक शाफ्ट से जुटा हुआ है, तो पिस्टन अप एंड डाउन कर रहा है, तो मतलब frictional power जीरो नहीं होगा। तो ये एफ वन हो जाएगा plus F two plus F three plus F four. और जब हम ये वन इक्वेशन, पहला इक्वेशन और दूसरे इक्वेशन को सब्ट्रैक्ट करेंगे तो हमें क्या मिलेगा, देखिए B minus B one equal to I one, ये मिलेगा। बी माइनस बी वन, अब बाकी सारा टर्म तो कैंसिल हो जाएगा, तो B minus B one equal to I one, यदि मान लीजिए ए, ए नंबर इक्वेशन है। अब जब हम दूसरे वाले सिलेंडर को, ये वाले सिलेंडर को कट ऑफ करते हैं और ये वन थ्री फोर ऑपरेट हो रहा है, तो जब दूसरे वाले सिलेंडर को कट ऑफ करेंगे तो मेरा क्या इक्वेशन आएगा, एक नया, हमें एक नया brake power मिलेगा बी टू, और I one मेरा रहेगा, आई टू मेरा जीरो हो जाएगा इस वक्त, फिर I three, फिर आई फोर, और frictional power तो सारे में रहेगा, तो ये हो जाएगा F one plus F two plus F three plus F four. ठीक है। अब देखिए जब हम वन और थ्री को सब्ट्रैक्ट कर रहे हैं तो हमें क्या मिलेगा, B minus B two equal to I two. देखिए B minus B two equal to I two, ये टर्म बाकी सारा कैंसिल हो जाएगा, तो ये हमारा हो गया बी इक्वेशन। इसी प्रकार से जब हम थर्ड को कट ऑफ करेंगे और वन सेकेंड और फोर्थ जब ऑपरेट होगा तो हमें क्या मिलेगा, B minus B three equal to I three, और जब फोर्थ को कट ऑफ करेंगे तो हो जाएगा B minus B four equal to I four. ये हमारा सी इक्वेशन हो गया, ये डी इक्वेशन हो गया। जब ए बी सी डी को सम कर देंगे तो हमें क्या मिलेगा, I one plus I two plus I three plus I four equal to four B minus B one plus B two plus B three plus B four. ये I one plus I two plus I three plus I four क्या है हमारा, ये है total indicative power, indicated power. तो ये हमारा फॉर्मूला आ गया, total indicated power equal to क्या आ गया, four B minus B one plus B two plus B three plus B four. ये हमारा टोटल indicated power इस तरह से हम मेजर कर सकते हैं थ्रू morse test. अब देखिए जब हम indicated power मेजर हो रहा है तो हम इसका मतलब frictional power भी मेजर कर सकते हैं, क्योंकि ब्रेक डायनामोमीटर के थ्रू हम brake power तो मेजर कर ही रहे हैं। तो frictional power इक्वल टू क्या हो जाएगा, जैसा हम पहले देख चुके हैं, I P minus B P, indicated power minus brake power equal to frictional power. अब जब हमें indicated power और brake power मिल गया तो हम क्या इसके थ्रू mechanical efficiency भी निकाल सकते हैं। ये क्या हो जाएगा, I P sorry B P बटे I P, brake power बटे indicated power, इसके थ्रू mechanical efficiency भी निकल गया। तो हम देखिए अब तो morse test के थ्रू हम के बाद हम क्या क्या निकाल सकें, indicated power तो हम निकल गया मेरा, उसके बाद ब्रेक डायनामोमीटर के थ्रू ब्रेक brake power निकल गया, अब frictional power भी हम निकल लिए और mechanical efficiency भी हम निकाले। ये सब चीज़ हम morse test के थ्रू निकाले। तो morse test क्या था मेरा, it is the method of obtaining indicated power by multi cylinder IC engine. और इसमें क्या करना था, वन बाय वन सिलेंडर को कट ऑफ करना था और फिर इस इक्वेशन के थ्रू हमारा I one, I two, I three, I four को जब निकल गया तो सारे को सम कर दिए तो टोटल indicated power हमारा निकल गया। तो धन्यवाद ये वीडियो देखने के लिए, आशा करता हूँ आप लोगों को पसंद आया होगा।